गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आप सभी का उड़ान इंस्टीट्यूट में स्वागत है। ठीक है, आज जो टॉपिक है वो हम ग्रुप डी के लिए ग्रुप डी के लिए जो क्वेश्चन होंगे वो मेंटल एबिलिटी के क्वेश्चन होंगे। ये सभी क्वेश्चन किसी ना किसी एग्जाम में आए हुए हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। ठीक है, तो वन बाय वन हम इस क्वेश्चन को देखते हैं। जो पहला क्वेश्चन है, ठीक है, पहले क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ है कि जो हीराकुड डैम है वो किस नदी पे बना हुआ है, वो महानदी नदी के ऊपर बना हुआ है। तो हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा है कि जो टेहरी डैम है ये किस नदी पे बना हुआ है। ये आपका स्टैटिक जीके जीके का भी क्वेश्चन बनता है कि हीराकुड डैम महानदी पे बना हुआ है, टेहरी डैम किस नदी पे बना हुआ है, भागीरथी में। ठीक है, इस क्वेश्चन से दो कंसेप्ट सॉल्व हो गए, एक तो हमारा स्टैटिक जीके का हो गया, तो दूसरा हमारा क्या हो गया, मेंटल एबिलिटी का क्वेश्चन ये सॉल्व हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एल जी उसके बाद डब्ल्यू एम डी सी, तो बताना क्या है कि इसके आगे क्या होगा। ठीक है, तो बेसिकली क्या काम है इस क्वेश्चन में कि पहले हमें इस इस क्वेश्चन का जो ये लॉजिक है हमें ये ढूंढना होगा, उसके बाद यही लॉजिक नेक्स्ट वाली जो स्टेटमेंट दी हुई है उस पर अप्लाई हो जाएगा। ठीक है, ये देखिए एल की वैल्यू कितनी होती है ट्वेल्व, जी की वैल्यू कितनी है सेवन, डब्ल्यू की वैल्यू कितनी है तेईस, एम की वैल्यू कितनी है थर्टीन, एम की वैल्यू कितनी है थर्टीन। तो देखिए एम की कितनी वैल्यू है थर्टीन। तो हमने पहला काम किया है जो लॉजिक फाइंड करना है। देखो ट्वेल्व के बाद कितना है तेईस, सात के बाद कितना है थर्टीन। तो ये देखो कि कितना एल की वैल्यू कितनी है ट्वेल्व, ट्वेल्व से एक कम कितना हो गया इलेवन, दोनों को प्लस किया तो कितना बना तेईस। यहाँ पे देखो दूसरी वैल्यू क्या है सात, एक वैल्यू क्या आ गई सात, सात से एक कम कितना आ गया छः, दोनों को प्लस किया तो कितना आ गया थर्टीन। ठीक है, अब देखो यहाँ पे कितना है फोर से एक कम कितना आ गया तीन, दोनों को प्लस किया कितना आ गया सात। अगली वैल्यू क्या है तीन, तीन से एक कम कितना आ गया दो, दोनों को प्लस किया कितना आ गया पाँच। तो क्या एक वैल्यू सात आ गई, अगली वैल्यू क्या आ गई पाँच। तो सात अल्फ़ाबेट में किसकी वैल्यू होती है जी की, पाँच किसकी वैल्यू है ई की। तो आंसर क्या आएगा G and E. G and E कौन सी ऑप्शन है सी ऑप्शन। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में जो मेन चीज़ थी ना कि जो हमें ए से लेके जेड तक जितने भी अल्फ़ाबेट्स हैं, ठीक है, उनकी हमें वैल्यूज़ याद होनी चाहिए। ठीक है, तो देखो जैसे पहली पांच वैल्यू सभी को याद है, ए की वैल्यू कितनी है, जो इस टाइप के क्वेश्चन है ना वो तभी सॉल्व होंगे जब हमें ए से लेके जेड तक जितने भी अल्फ़ाबेट हैं, ए से लेके जेड तक जितने भी अल्फ़ाबेट्स हैं उनकी हमें वैल्यूज़ याद होनी चाहिए। ठीक है, ए की वैल्यू कितनी है एक, बी की वैल्यू कितनी है दो, सी की वैल्यू कितनी है तीन, डी की वैल्यू कितनी है चार, ई की वैल्यू कितनी है पाँच। ये पहली पांच वैल्यू सभी को याद है, ठीक है। उसके बाद लास्ट वाली वैल्यूज, एक्स की वैल्यू कितनी है चौबीस, वाई की वैल्यू कितनी है पच्चीस, जेड की कितनी वैल्यूज़ है ट्वेंटी सिक्स। ये लास्ट वाली तीन वैल्यूज़ आप सभी को याद होंगी, ठीक है। जो बीच वाली वैल्यू है उन्हें याद करने के लिए एक वर्ड है, आप इसको देख लेना, सिफोलॉइक्स। तो देखो सी की कितनी वैल्यू है तीन, एफ की कितनी वैल्यू है छः, आई की कितनी वैल्यू है नाइन, एल की कितनी वैल्यू है ट्वेल्व, ओ की कितनी वैल्यू है फिफ्टीन, आर की एटीन, इक्कीस और चौबीस, ठीक है। बेसिकली ये तीन का टेबल है, ठीक है। अब देखो हमें एल की वैल्यू चाहिए थी, एल की वैल्यू कितनी आ गई ट्वेल्व, जी की वैल्यू चाहिए थी, एफ की वैल्यू छः है, एफ के बाद जी आता है तो जी की कितनी वैल्यू होगी सात। डब्ल्यू की वैल्यू देखो, यू की वैल्यू इक्कीस है, वी की बाई डब्ल्यू की वैल्यू कितनी होगी तेईस। एक चीज़ और देखो, जो एम है एक डब्ल्यू है, तो देखो एम और डब्ल्यू ये भी एक टाइप की एम ही होगी, ये भी एक टाइप की एम है। बेसिकली मैं आपको क्या कहना चाहता हूँ कि एम और डब्ल्यू दोनों में तीन आता है, तो एम की वैल्यू कितनी होती है थर्टीन, डब्ल्यू की वैल्यू कितनी होती है तेईस। एम की वैल्यू कितनी है थर्टीन, डब्ल्यू की वैल्यू कितनी है तेईस। इन दोनों में एम और डब्ल्यू में कितना आता है तीन आता है। एम पहले आता तो इसके आगे एक लगा दिया, डब्ल्यू बाद में आता तो इसके आगे दो लगा दिया। एम की वैल्यू कितनी है थर्टीन, डब्ल्यू की वैल्यू कितनी है तेईस। जो इस टाइप के क्वेश्चन है वो तभी सॉल्व होंगे जब हमें ए से लेकर जेड तक जितने भी अल्फ़ाबेट्स हैं उनकी हमें प्लेस वैल्यू याद होनी चाहिए, ठीक है। तो देखो इसकी हेल्प ले लेना, ठीक है। जैसे हम बोलते हैं कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है जी, टी ट्वेंटी, तो टी की वैल्यू कितनी होती है ट्वेंटी होती है, ठीक है। तो ऐसे कुछ वैल्यूज़ हैं जो आपने याद करनी है, तो इस ये सभी क्वेश्चन तभी सॉल्व होंगे जब आपके वैल्यूज़ याद हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लो ये भी इस टाइप के क्वेश्चन है। तो एक चीज़ देखो, आई की वैल्यू कितनी है, हमने अभी लिखा था, हमने अभी लिखा था। तो देखो सी की वैल्यू कितनी थी तीन, छः, nine, twelve, fifteen, eighteen, twenty one, twenty four. तो देखो आई की वैल्यू कितनी है नाइन, आई की वैल्यू कितनी है नाइन, आई की वैल्यू कितनी है नाइन। तो देखो आई की वैल्यू कितनी है नाइन, मैंने क्या बताया था आपको एम और डब्ल्यू दोनों में तीन आता है, तो एम की वैल्यू कितनी है थर्टीन, आर की वैल्यू कितनी है, यहाँ से देखो आर की वैल्यू कितनी आ गई एटीन, आर की वैल्यू कितनी है एटीन, ठीक है जी। जेड की वैल्यू कितनी है छब्बीस। अब लॉजिक देखो, पहला काम क्या है कि जो पहले दिए हुए हैं अल्फ़ाबेट उनमें लॉजिक देखना है। देखो नाइन के बाद कितना आ गया एटीन, मतलब डबल हो गया।
थर्टीन, थर्टीन का डबल ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। एच की वैल्यू कितनी होती है एट, एफ की वैल्यू कितनी है छः, एट का डबल कितना हो गया सिक्सटीन, सिक्स का डबल कितना हो गया ट्वेल्व। तो सिक्सटीन किसकी वैल्यू होती है, देखो ओ की वैल्यू कितनी है फिफ्टीन, ओ के बाद पी आता है तो पी की वैल्यू कितनी हो जाएगी सिक्सटीन, ट्वेल्व हमने यहाँ पे लिखा है, एल की वैल्यू कितनी है ट्वेल्व, तो यहाँ पे क्या आ गया P and L, P and L कौन सी ऑप्शन है, सी ऑप्शन है, ठीक है। आ गया समझ, बड़ा सौखा कंसेप्ट है, इजी कंसेप्ट है। इस क्वेश्चन के लिए मेन जो बात है वो आपको क्या है कि हमें ए से लेकर जेड तक अल्फ़ाबेट्स की वैल्यू याद होना चाहिए, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखो ये भी उसी क्वेश्चन पे कंसेप्ट पे बेस है कि 16 के बाद कितना आ गया 40। ये लॉजिक देखना है, यही लॉजिक आगे अप्लाई हो जाएगा। देखो 16 के बाद 40, देखो 16, देखो 16 बेसिकली ये क्या है, ये इसका ढाई गुना है, ठीक है। देखो 16 को 2 से मल्टीप्लाई किया कितना आ गया 32, 16 का हाफ कितना आ गया 8, बत्तीस और आठ कितना हो गया 40। मतलब क्या है ये, क्या है, इसको कितने से मल्टीप्लाई किया हुआ है ढाई गुना, ढाई गुना मतलब पाँच बटा दो से मल्टीप्लाई किया हुआ है, ठीक है। तो देखो 16 को पाँच बटा दो से मल्टीप्लाई किया तो कितना आ गया अट्ठू पाँच कितना आ गया 40। यही क्वेश्चन यही कंसेप्ट आगे अप्लाई होगा, यही लॉजिक। तो 20 को किस कितने से मल्टीप्लाई किया पाँच बटा दो से, तो कितना आ गया 10, दस पाँचा कितना हो गया 50। तो यहाँ पे क्या ऑप्शन आ गई, ऑप्शन सही कर लो, ठीक है। यहाँ पे बी ऑप्शन आएगा, कितना आएगा 50। ये ऑप्शन गलत है, ठीक है, ऑप्शन सही कर लेना। बी ऑप्शन कितना आएगा, कोई भी ऑप्शन बना लो, बी ऑप्शन कितना है 50। तो लॉजिक क्या है, ये कितने से मल्टीप्लाई हुआ है फाइव बाई टू से मल्टीप्लाई हुआ है, ठीक है भाई, समझ आ गया आपको, ठीक है। कोई डाउट हुआ तो कमेंट सेक्शन में बोल देना आप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, देखो भाई इसमें ये चार स्टेटमेंट्स दी हुई हैं, ये बताना है कि इनमें एक गलत है, एक, ठीक है, एक को ए, इसमें एक ऑड है, ठीक है। तो हमने ऑड फाइंड करना है, तो ऑड कौन सा होगा। ये देखो मोहम्मद अजहरुद्दीन पता है कि इंडियन क्रिकेट टीम के कैप्टन थे, सुनील गावस्कर ये भी इंडियन क्रिकेट से हैं, ठीक है, युवराज सिंह पता ही है। तो जो ध्यानचंद है, ठीक है, ध्यानचंद कौन से प्लेयर थे, ये हमारे कौन थे, हॉकी के चैंपियन थे, ठीक है। तो आपको सभी को पता है कि जो twenty ninth of August, twenty ninth of August को ध्यानचंद जी का जन्मदिन होता है, तो इसी दिन हमें नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाया जाता है, ठीक है। नेशनल स्पोर्ट्स डे किस के नाम पे है, ध्यानचंद जी के नाम पे, ठीक है। आप सभी को एक ये भी चीज़ पता होगी कि होगी कि जो Rajiv Gandhi international, Rajiv Gandhi ठीक है, खेल रत्न था, ठीक है, अब वो किसके नाम पे हो गया है, वो ध्यानचंद जी के नाम पे हो गया है, ध्यानचंद खेल रत्न हो गया, ठीक है। तो ये भी एक आपका अभी अभी दो तीन महीने पहले ही अपडेट हुआ है, इस बात को भी ध्यान रखना कि नेशनल दो क्वेश्चन बनते हैं इसमें, एक तो नेशनल स्पोर्ट्स डे है वो, ठीक है, किसके नाम में सेलिब्रेट किया जाता है, ध्यानचंद जी के नाम पे, ठीक है। दूसरा क्या है, जो पहले राजीव गांधी खेल रत्न था, अब उसका नाम चेंज होके क्या हो गया है, ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड, ठीक है। तो ये आपका स्ट्रेटजी का क्वेश्चन भी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तो लो जी ये भी वही क्वेश्चन आ गया आपका, ठीक है। तो इसके लिए क्या था हमें, जो ये क्वेश्चन है इस टाइप के क्वेश्चन कैसे सॉल्व होते हैं कि जितने भी अल्फ़ाबेट्स हैं हमें उनकी वैल्यूज़ क्या होनी चाहिए, याद होनी चाहिए। तो देखो सी की वैल्यू कितनी है तीन, एफ की छः, आई की नौ, एल की ट्वेल्व, ओ की फिफ्टीन, एटीन, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी फोर। तो ये देखो ई की वैल्यू कितनी है पाँच, वी की वैल्यू कितनी है बाईस, जी की वैल्यू कितनी है सात, टी की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी, जे की वैल्यू कितनी है टेन, क्यू की वैल्यू कितनी है सेवेंटी, एम की वैल्यू कितनी है, देखो भाई एम की वैल्यू कितनी है, एल की वैल्यू ट्वेल्व है तो एम की कितनी होगी थर्टीन, ओ की कितनी वैल्यू है यहाँ पे फिफ्टीन। तो एक ही ध्यान में देखो आप, देखो इस क्वेश्चन में कंसेप्ट क्या है। तो देखो इन सभी का आप सम देखो, पाँच और बाईस, पाँच और बाईस टोटल कितना हो गया सताईस, सात और बीस टोटल कितना हो गया सताईस, टेन और सेवनटीन टोटल कितना हो गया ट्वेंटी सेवन। तो यहाँ पे देखो टोटल कितना बना हुआ है फिफ्टीन प्लस थर्टीन कितना हो गया ट्वेंटी एट। तो इनमें से और कौन है, ये और होगा। और क्यों होगा, क्योंकि सभी में सम कितना हुआ है ट्वेंटी सेवन हुआ है, तो इसमें सम कितना है ट्वेंटी एट है। तो गलत ऑप्शन कौन आ गया, डी ऑप्शन। तो देखो ये भी, इसमें भी लॉजिक देखना है, ठीक है। इसमें भी एक ऑड वर्ड है, ये क्या है ऑड है। तो बेसिकली हमने क्या है वो ऑड निकालना है, ठीक है। तो देखो ऑड, ये देखो, ठीक है, पहले और लास्ट को मल्टीप्लाई किया, सिक्स इंटू फोर कितना होगा ट्वेंटी फोर, ठीक है। इसमें देखो सिक्स और नाइन को मल्टीप्लाई कितनी किया, कितना आ गया फिफ्टी फोर। देखो इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, फोर इंटू सेवन कितना हो गया ट्वेंटी एट। तो यहाँ पे कितना होना चाहिए था eight into four, eight into four कितना होना चाहिए था यहाँ पे थर्टी टू, तो यहाँ पे कितना है थर्टी वन। तो ये क्या हो गया गलत हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये भी उसी के बेस पर बेस है, ठीक है। तो बेसिकली हमने क्या है ऑड वर्ड निकालना है। तो ये देखो बीस को दो से मल्टीप्लाई किया, बेसिकली ये इस दोनों एक, ये बीस इसका मल्टीपल है, तो बीस इंटू टू कितना होता है, चालीस, ठीक है। ट्वेल्व इंटू थर्टी, ट्वेल्व को तीन से मल्टीप्लाई तो किया तो कितना आएगा, थर्टी सिक्स। ये भी इससे क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है। इसमें देखो ट्वेंटी सिक्स को तीन से मल्टीप्लाई किया, ट्वेंटी सिक्स को तीन से मल्टीप्लाई किया तो कितना आया, सेवेंटी एट आया, ठीक है। अब आगे देखो ये दोनों किसी पे एक दूसरे पे नहीं जाएंगे, ये जो छोटी वैल्यू है वो बड़ी पे डिवाइड नहीं होगी, ठीक है। तो देखो इसमें क्या आ गया, डी ऑप्शन। जो भी छोटी वैल्यू है इसमें सभी ऑप्शन में वो बड़ी वैल्यू से डिवाइड होती है, बट ये उन्नीस और बीस आपस में क्या है, ये को प्राइम है, ठीक है। को प्राइम मतलब इन दोनों का एच सी एफ कितना है, वन है, ठीक है। तो गलत ऑप्शन कौन सी आ गई, बी ऑप्शन आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, चलो जी ये देखो कि इसमें हमने एक सीक्वेंस बताना है, ठीक है। CONSTABLE के बाद कौन आता है, हेड हेड CONSTABLE आता है। हेड CONSTABLE के बाद क्या ये फाइंड करना है, उसके बाद कौन सा आता है, इंस्पेक्टर आता है, ठीक है। तो हमें पता ही है कि सबसे पहले कौन आता है, CONSTABLE. CONSTABLE के बाद कौन, देखो सबसे पहले कौन सा आता है, CONSTABLE आता है, ठीक है। CONSTABLE के बाद कौन सा आता है, सबसे पहले कौन आता है, CONSTABLE आता है। उसके बाद कौन आता है, हेड CONSTABLE आता है, ठीक है। उसके बाद कौन आता है, हेड CONSTABLE के बाद कौन आता है, SUB INSPECTOR एएसआई। सबसे पहले कौन आता है, CONSTABLE आता है। उसके बाद कौन आता है, हेड CONSTABLE आता है। उसके बाद कौन आता है, एएसआई आता है, ठीक है। इसके बाद कौन आता है, एसआई आता है, SUB INSPECTOR. इसके बाद कौन आता है, इंस्पेक्टर आता है। इसके बाद कौन आता है, डीएसपी आता है। ऐसे ही मतलब चलता है, ठीक है। तो हमसे कौन से पूछा है, CONSTABLE. CONSTABLE के बाद कौन पूछा है, हेड CONSTABLE. हेड CONSTABLE के बाद ऑप्शन देखो, ये तो कौन आ गया, डीएसपी आ गया, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस मतलब क्या आ गया, एसएसपी आ गया। इसके बाद कौन आता है, SUB INSPECTOR. तो ये कौन सा आ गया, SUB INSPECTOR, ठीक है। एएसआई, इसे असिस्टेंट SUB INSPECTOR बोलते हैं, इसे SUB INSPECTOR. तो कौन सा आता है, CONSTABLE, हेड CONSTABLE, उसके बाद SUB INSPECTOR, इंस्पेक्टर और डीएसपी। तो कौन सी ऑप्शन सही है, ये सी ऑप्शन, ठीक है जी। इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ग्रुप डी के लिए सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। ये देखो जी, ये क्वेश्चन आ गया नंबर सीरीज का। तो देखो तीन के बाद कितना आ गया, छः आ गया, ठीक है। तीन छः नौ छत्तीस, कितना आ गया, अड़तालीस, ठीक है। अब देखो तीन के बाद छः कैसे बना, कितने से मल्टीप्लाई हुआ, देखो मल्टीप्लाई बाय टू, तीन दूनी छः, छः के बाद नौ कितना प्लस हुआ, तीन, उसके बाद कितने से मल्टीप्लाई हुआ, चार से, उसके बाद कितना प्लस हुआ, पाँच। तो देखो लॉजिक क्या है इसमें, पहले दो से गुणा हुआ तीन प्लस हो गए, चार से गुणा हुआ पाँच प्लस हो गए, गुणा कितने से होगा अब छः से, तो कितना आ गया जी दो सौ छियालीस। ठीक है, तो दो सौ छियालीस कौन सी ऑप्शन है, सी ऑप्शन है। दो सौ छियालीस कौन सी ऑप्शन है, सी ऑप्शन है। ठीक है, तो बेसिकली ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे आपको काफ़ी क्वेश्चन मिलेंगे इस टॉपिक के। ठीक है, तो इसमें लॉजिक क्या था, पहले दो से गुणा हुआ तीन प्लस, चार से गुणा पाँच प्लस, आगे क्या हो गया छः से क्या हो गया मल्टीप्लाई हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। ओके, ये आ गया आपका स्लॉगिज्म, स्लॉगिज्म। ठीक है, इसमें तीन चीज़ें होती हैं, एक ऑल होता है, एक सम होता है, एक कौन सा होता है नो। ऑल को आप कैसे बनाएंगे हमेशा ऐसे। ठीक है, कैसे बोला कि ऑल ए आर बी। ठीक है, तो ऑल का रिलेशन कैसे होता है ऐसे, सम का रिलेशन कैसे बनेगा ऐसे बनेगा, और नो का रिलेशन कैसे बनाएंगे हम ऐसे बनाएंगे। ठीक है, इसमें क्या है ऑल ए आर बी, ये ए है, ये क्या है गया B. Some A R B क्या होता है, ए है बी है, नो ए इज बी क्या हो गया ये हो गया। ठीक है, तो अब क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, स्टेटमेंट क्या दिया हुआ उसने, स्टेटमेंट में देखो पहली स्टेटमेंट क्या दिया है, some scooter are trucks, some scooter क्या है ट्रक है। ठीक है, ऑल ट्रक है, जितने भी ट्रक हैं वो क्या है, ऑल ट्रक क्या है ट्रेन है। ठीक है, तो अब देखो पहला स्टेटमेंट क्या है, कंक्लूजन क्या है, क्या कहता है सम स्कूटर आर ट्रेन्स, कोई स्कूटर है जो ट्रेन है, ये देखो ये स्कूटर आ गया, ये क्या है ट्रेन है। तो पहला कंक्लूजन क्या हो गया सही है इसका, पहला कंक्लूजन क्या हो गया सही है। नेक्स्ट क्या आंसर है, नो ट्रक की स्कूटर, कोई भी स्कूटर ट्रक नहीं है, बट यहाँ पे तो है। ठीक है, ये कौन सा है, ये देखो ये ट्रक है, ये क्या है स्कूटर, ये दूसरा तो गलत हो गया ना। ठीक है, तो सेकंड कंक्लूजन क्या हो गया अपना गलत है, तो इसका क्या आंसर क्या आएगा, कंक्लूजन वन फॉलो, जो एक है वही क्या है सही है। ठीक है, इसमें तीन चीज़ें होती हैं, ऑल होता है, सम होता है, नो होता है। ठीक है, मैं एक क्वेश्चन रिपीट कर देता हूँ, कोई स्टूडेंट को नहीं समझ आया तो। बाकी ना आपका कोई भी डाउट है, जितने भी क्वेश्चन किए हुए हैं, ठीक है, कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में डाल दो। उसके बाद जब मैं इसका सेकंड पार्ट लेके आऊँगा तो पहले आपके मैं जो भी डाउट्स होंगे पहले मैं वो आपको बता दूंगा। ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्लास पसंद आई है तो भी बताना, नहीं पसंद आई तो भी बताना, जो कोई डाउट है तो वो भी आप बेझिझक होके बोल देना, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो पहला क्या है देखो, एक क्वेश्चन मैं दोबारा सॉल्व करता हूँ। क्या कहता है, सम स्कूटर और ट्रक्स, सम में क्या होता है, ये चीज़ बनती है ना, तो सम में क्या हो गया, सम स्कूटर सम स्कूटर्स क्या है, ट्रक है। उसके बाद ऑल ट्रक, तो ये ट्रक वाला है, इसमें क्या आ जाएगा, ऑल ट्रक क्या है, ट्रेन है। ठीक है, बेसिकली ये बेसिक डायग्राम बन गई तो उसके बाद आपका इजी है। ठीक है, ये आपके स्टेटमेंट के हिसाब से आपने वेन डायग्राम बना दिया। उसके बाद कंक्लूजन देखना है। पहला कंक्लूजन क्या है, सम स्कूटर्स आर ट्रेन्स, जो सम स्कूटर है ना वो ट्रेन्स है। तो देखो ये कौन सा है, स्कूटर है, ये कौन सा है, ट्रेन का है। तो पहला कंक्लूजन तो सही हो गया ना। दूसरे में क्या बोला है उसने, नो ट्रक के स्कूटर के, कोई भी ट्रक है वो स्कूटर नहीं है। नो में केस में ये क्या, ये चीज़ बननी चाहिए थी ना, बट इसमें तो कॉमन वाला पोर्शन है। तो दूसरा कंक्लूजन क्या हो गया इसका, गलत है, पहला क्या है, सही है। ठीक है, आ गया समझ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, देखो जी ये भी वही क्वेश्चन आ गया, सिफोलॉइक्स, आपको अच्छे से वैल्यूज याद होगी होंगी। ठीक है, सी की वैल्यू कितनी है तीन, एफ की वैल्यू कितनी है छः, आई की वैल्यू है नौ, एल की ट्वेल्व, ओ की fifteen, eighteen, twenty one, twenty four. तो देखो जे की कितनी वैल्यू है, आई की वैल्यू कितनी है नौ है ना, आई की वैल्यू नौ है तो नौ, आई के बाद कौन आता है जे, तो जे की कितनी वैल्यू होगी दस, जे की कितनी वैल्यू है दस, जे की कितनी वैल्यू है दस। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, जे की कितनी वैल्यू है दस, एल की वैल्यू ट्वेल्व है, एन की वैल्यू कितनी है फोर्टीन। ठीक है, आर की वैल्यू कितनी है एटीन है, टी की वैल्यू ट्वेंटी बाईस, जेड की वैल्यू छब्बीस, बी की वैल्यू दो, डी की वैल्यू कितनी है चार। ठीक है, तो अब देखो, ठीक है, क्या लॉजिक है इसमें, इसमें सभी में आठ आठ प्लस हुए हैं। देखो दस यहाँ पे लिखते हैं, ठीक है, इस क्वेश्चन को हम यहाँ पे लिखते हैं स्टेटमेंट के साथ। ठीक है, तो कितना आ गया J L N R T V, next कौन सा आ गया जेड बी डी। तो देखो यहाँ पे कितनी वैल्यू है, पहला पहला ले लो दस, यहाँ पे कितना है एटीन, यहाँ पे कितना है छब्बीस। अब आप एक चीज़ देखो कि दस, दस और अठारह में कितने प्लस हुए आठ, अठारह और छब्बीस में कितने का प्लस हुए आठ। तो पहले पहले में आठ प्लस हुआ तो आगे भी आठ ही प्लस होंगे। छब्बीस में आठ जोड़े, छब्बीस में जब हम आठ जोड़ेंगे तो छब्बीस के बाद ए, जेड के बाद ए आएगा ना, तो एक के बाद स्टार्टिंग गिनती कहाँ से होगी, एक होगी ना। छब्बीस के बाद एक आएगा, आठ जोड़ना तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आठ। छब्बीस में आठ जोड़े तो कितना आ जाएगा आठ हो जाएगा, क्योंकि छब्बीस के बाद गिनती एक से स्टार्ट हो जाती है आपकी। ठीक है, उसके बाद देखो एल की कितनी वैल्यू है एल की कितनी वैल्यू है, ट्वेल्व है, इसकी वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी है, इसके बाद कितना आता है, दो आता है। तो देखो यहाँ पे क्या हो गया, ट्वेल्व, ट्वेल्व के बाद कितना आ गया ट्वेंटी, ट्वेंटी के बाद कितना हो गया दो। तो ट्वेल्व में आठ प्लस किए कितना आ गया ट्वेंटी, ट्वेंटी में आठ प्लस किए, देखो छब्बीस तक कितने प्लस हुए छः, उसके बाद ए और बी, तो बीस में अगर आठ प्लस किए तो कितना आ जाएगा दो, दो में से आठ प्लस किए तो कितना आ जाएगा दस। जो बेसिकली कंसेप्ट है वो कितने प्लस हुए हैं, आठ प्लस हुए हैं, सभी में कितने कितने प्लस हुए हैं, आठ आठ प्लस हुए हैं। तो यहाँ पे देखो एन की कितनी वैल्यू है चौदह, वी की कितनी वैल्यू है बाईस, डी की कितनी वैल्यू है फोर। तो देखो चौदह के बाद कितना आ गया बाईस, कितने प्लस हुए आठ, बाईस के बाद कितना प्लस हुआ आठ, बाईस में अगर आठ प्लस किए, ठीक है, तो छब्बीस तक देखो बाईस में आठ प्लस किए तो छब्बीस आ गया, छब्बीस के बाद देखो बाईस में चार प्लस किए छब्बीस, छब्बीस में चार प्लस किए तो कितना आ गया चार। तो यहाँ पे दूसरी वैल्यू कौन सी आ गई चार, चार में आठ प्लस किए तो कितना आ गया, चार में से आठ प्लस किए तो कितना आ गया, देखो यहाँ पे आठ आ गया, यहाँ पे कितना हुआ बारह आठ बीस दो, कितना आ गया दस आ गया, यहाँ पे आठ प्लस किए चौदह बाईस, बाईस में आठ प्लस किए चार, चार में आठ प्लस किए कितना आ गया ट्वेल्व। तो कितना आ गया एच जे एल की कितनी वैल्यू है एल, तो क्या है H J L, H J L कौन सी ऑप्शन है बी ऑप्शन। तो इसमें जो क्वेश्चन में इसमें क्या लॉजिक था कि सब में कितने कितने प्लस हुए हैं, आठ आठ प्लस हुए हैं, ठीक है। आगे वाला क्वेश्चन देखते हैं, देखो जी ये भी इसी पे बेस्ड है। तो देखो मैं सीधी वैल्यू लिखता हूँ X V B A J K, ठीक है जी। तो देखो एक्स की वैल्यू कितनी है चौबीस, बी की वैल्यू कितनी है दो, जे की वैल्यू कितनी है दस। तो देखो क्या है, चौबीस के बाद कितना आ गया दो, प्लस कितने हुए आठ, सॉरी चार प्लस हुए ना। चौबीस के बाद कितना आता है, चौबीस के बाद देखो, ठीक है, चौबीस के बाद दो, छब्बीस तक दो, दो उसके आगे, तो यहाँ पे कितने प्लस हुए हैं चार, यहाँ पे कितने प्लस हुए हैं आठ, देखो यहाँ पे कितने प्लस हुए चार, यहाँ पे कितने प्लस हुए आठ, आगे कितना प्लस होगा ट्वेल्व, चार आठ और कितना हो गया बारह, ठीक है, दस में से बारह प्लस हुए कितना आ गया बाईस, ठीक है। उसके बाद उसके बाद नेक्स्ट देखो यहाँ पे क्या, क्या वैल्यू है बाईस है, एक है और कितना है इलेवन। तो यहाँ पे देखो बाईस के बाद एक, बाईस के बाद एक, तो कितना प्लस हुए हैं बाईस के बाद एक, छब्बीस तक चार, एक आ गए, कितना प्लस हुआ पाँच, एक के बाद कितना आ गया इलेवन, कितना प्लस हुआ दस, तो यहाँ पे कितना हुआ पाँच प्लस हुआ, दस प्लस हुआ, आगे कितना प्लस होगा पंद्रह प्लस होगा, ठीक है। दस में से पंद्रह जोड़े प्लस फिफ्टीन, तो यहाँ पे कितना आ गया पच्चीस, ठीक है। यहाँ पे क्या वैल्यू आएगी पच्चीस, ठीक है। तो क्या ऑप्शन आएगा, एक वैल्यू कौन सी आती है बाईस, नेक्स्ट वैल्यू कौन सी है पच्चीस। बाईस किसकी वैल्यू है बाईस किसकी वैल्यू है, यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स आएगा, या इलेवन प्लस फिफ्टीन कितना होता है, ट्वेंटी सिक्स होता है, ठीक है। तो एक वैल्यू कौन सी है बाईस, तो दूसरी कौन सी है ट्वेंटी सिक्स है, ठीक है। तो बाईस की किसकी वैल्यू है, वी की, और ट्वेंटी सिक्स किस किसकी वैल्यू है, जेड की। तो लॉजिक क्या था, इसमें नीचे वाले में कौन था, जो फर्स्ट अल्फ़ाबेट है उसमें क्या था, फोर का टेबल था, जो सेकंड अल्फ़ाबेट है सीरीज है उसमें कितने का है, फाइव प्लस हुए, फाइव का टेबल है, फाइव टेन फिफ्टीन, यहाँ पे क्या था फोर एट कितना था, ट्वेल्व था, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अच्छा जी ये देखो कहता है yesterday was Tuesday, yesterday was Tuesday, then what day of the week will be tenth day from the, ठीक है। वो क्या था कि अगर कल मंगलवार था, कल मंगलवार था तो आज के दस दिन बाद कौन सा दिन होगा। अगर कल ट्यूसडे था तो ठीक है, तो आज के दस दिन बाद कौन सा दिन था। देखो अगर कल ट्यूसडे था, अगर कल क्या था, ट्यूसडे था, तो आज कौन सा होगा, वेडनेसडे, ठीक है। उसने पूछा है कि आज के दस दिन बाद कौन सा दिन होगा, ठीक है, मतलब आज वेडनेसडे है, ठीक है, तो आज के दस दिन बाद कौन सा दिन होगा, ठीक है। तो एक हफ्ते में दस दिन होते हैं, तो आप दस को सात से मल्टीप्लाई डिवाइड किया, सात एक अब सात कितने बच गए, तीन बच गए, ठीक है। तो इसमें आप तीन प्लस कर दो, तो वेडनेसडे के बाद कौन सा आता है, थर्सडे, थर्सडे के बाद फ्राइडे, फ्राइडे के बाद कौन सा आता है, सैटरडे। तो आज से अगर आज वेडनेसडे है तो आज के दस दिन बाद कौन सा दिन होगा, तो कितना बाकी कितना बचा है, तीन बचा है ना, जितना बाकी बचा है उसमें ऐड कर दो, तो कौन सा आ गया, थर्सडे, फ्राइडे क्या आएगा, सैटरडे। तो कौन सा ऑप्शन आ गया, डी ऑप्शन आ गया, ठीक है जी। ये देखो डिक्शनरी पे बेस है, इजी क्वेश्चन है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले कौन सा आता है, देखो सबसे देखो C O C O C O सभी में सेम है, ठीक है, इसका तो काम ही हो गया, ठीक है। अब हमने आगे देखना है कि सबसे पहले कौन सा आता है इनमें, तो सबसे पहले कौन आता है, एल आता है, उसके बाद कौन आता है, एम आता है, उसके बाद एन आता है, उसके बाद कौन आता है, आर। तो एल वाली कौन सी ऑप्शन है, पहला, बस देखो स्टार्टिंग कौन से कहाँ से होती है कि पह, जो सबसे पहला सी ओ डबल एल वाला आएगा ना, एल वाला, एल वाला आएगा पहले, पहले कौन आएगा, एल वाला, उसके बाद कौन सा आएगा, एम वाला, ठीक है, उसके बाद कौन आएगा, एन वाला, तो लास्ट में कौन आएगा, आर वाला। तो क्या सीक्वेंस बताता है, एक चार दो तीन, तो कौन सी ऑप्शन है, डी ऑप्शन। तो उसका क्या आ गया, डी ऑप्शन आ गया। ये देखो ये क्वेश्चन आ गया आपका कोडिंग डिकोडिंग का, कोडिंग डिकोडिंग का, ठीक है। तो इसमें क्या है हुआ है कि इस वर्ड का, इस वर्ड का हमें ये कोड दिया हुआ है, ठीक है, तो हमने किसका निकालना है, इसका निकालना है, रिपोर्ट का। तो देखो जी, ठीक है, यहाँ पे लिख लो आप T A P E tape recorder, R E C O R D E R, ठीक है, कोड लिख लो आप, ठीक है। तो पहला कौन सा कोड कौन सा है इसका, देखो इसका ये आ गया, उसके बाद कौन है, हैश है, उसके बाद एंड है, उसके बाद एट द रेट है, ये आ गया, उसके बाद ओके, इसमें क्या गड़बड़ क्या है, ठीक है। तो देखो हमने किस में सभी कोड आप लिख लो, ठीक है, उसके बाद वन बाय वन उठा लेंगे। तो इसमें देखो सबसे पहला कौन है, आर। तो इसमें आर कहाँ पे है, देखो आर कहाँ पे है, लास्ट पे। तो लास्ट का कोड क्या है, आर का कोड क्या है, ये वाला हो गया ना, ठीक है। आर का कोड क्या आ गया, आर का कोड हमारे ये देखो, आर का कोड क्या आ गया, ये आ गया। उसके बाद कौन है, ई। तो ई आगे से कौन सा है, फोर्थ, या पीछे से सेकंड है, तो पीछे से सेकंड किसका कोड है, एट दी रेट का, ठीक है। उसके बाद कौन आ गया, पी। तो यहाँ पे पी क्या है, आगे से थर्ड, आगे से थर्ड कौन सा है, एक दो तीन, तो आगे से थर्ड कौन आ गया, एंड आ गया, ठीक है जी। सभी कोड लिख लो आप, उसके बाद वन बाय वन इसको उठा लेना जो मैच अल्फ़ाबेट से मैच करके। उसके बाद कौन आ गया आपका, ओ। तो देखो ओ कहाँ से है, ओ, ओ की क्या पोजीशन है, एक दो तीन चार, पीछे से पांचवा, ठीक है। पीछे से पांचवा कौन है, एक दो तीन चार पाँच, कौन सा है, परसेंटेज है, ठीक है। उसके बाद कौन आ गया, आर सेम ही है, आर का कोड क्या है, ये है। उसके बाद लास्ट पे कौन आ गया, टी। तो टी कौन है, बिल्कुल आगे से स्टार्टिंग, तो टी का कोड क्या है, ये आ गया, ठीक है। ये देख लो कौन सी ऑप्शन बनती है, एंड परसेंटेज, ठीक है। इसमें एक ऑप्शन कम दिया हुआ है, देख लो कौन सा है, लास्ट पे सेकंड लास्ट ये वाला है, उसके बाद percentage and at the rate ये, तो कौन सी ऑप्शन आ गई, सी ऑप्शन आ गई, ठीक है। तो बड़ा इजी क्वेश्चन था, इसमें जो भी कोड दिया हुआ है इसके ये सामने कोड दिए हुए हैं, जो वर्ड पूछा है उसके कोड हमने ऊपर से ढूंढ ढूंढ के लिखने हैं, ठीक है। बच्चों वाला काम था, इजी क्वेश्चन था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आप, चलो जी ये देखो मिसिंग का है, मिसिंग प्लेस का। तो देखो हमें पता है थर्टीन का स्क्वायर कितना होता है, थर्टीन का स्क्वायर कितना होता है वन सिक्सटी नाइन, ट्वेल्व का स्क्वायर कितना होता है वन फोर्टी फोर, फिफ्टीन का स्क्वायर कितना होता है टू ट्वेंटी फाइव, ठीक है। टू ट्वेंटी फाइव कौन सी ऑप्शन है, डी ऑप्शन। देखो ये थर्टीन का स्क्वायर, फिफ्टीन का स्क्वायर, ये कितना है ट्वेल्व का स्क्वायर। अगर इसमें पूछा होता तो डिजिट को उल्टा किया है, थर्टीन को कितना बना दिया थर्टी वन, थर्टी वन का स्क्वायर नाइन सिक्स वन, फिफ्टी वन का स्क्वायर टू सिक्स जीरो वन और इक्कीस का ट्वेंटी वन का स्क्वायर कितना है फोर फोर्टी वन, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन आ गया, डी ऑप्शन आ गया।
देखो जी, ये देखो, ठीक है, 153, ठीक है। तो देखो एंड का क्या मतलब है, एंड का मतलब क्या है, डिवाइड। एंड की जगह पे क्या आ जाएगा, डिवाइड। यहाँ पे लिख लो एंड का मतलब क्या है, क्या आ जाएगा, डिवाइड, ठीक है। एंड की जगह पे क्या आ जाएगा, डिवाइड। एट the rate का क्या मतलब है, मल्टीप्लाई। यहाँ पे क्या आ जाएगा, मल्टीप्लाई, ठीक है। परसेंटेज का क्या मतलब है, माइनस, ठीक है। स्टार का क्या मतलब है, मल्टीप्लाई सब्ट्रैक्ट। स्टार का मतलब दिया ही नहीं, स्टार का अर्थ है जोड़, तो इसका क्या मतलब है, जोड़, ठीक है। यहाँ पे लिख लो 163 डिवाइड बाई कितना आ गया, डिवाइड बाई कितना आ गया, 17, ठीक है। उसके बाद क्या आ गया, मल्टीप्लाई बाई कितना आ गया, 6। 153 divide by 16 by 17 multiply into 6 आ गया। उसके बाद कितना आ गया, माइनस नाइन प्लस कितना आ गया, 18। इसको सॉल्व कर दो। सबसे पहले बॉडमास याद होगा आपको, बॉडमास किया होगा आपने, ठीक है। तो सबसे पहले कौन सा सॉल्व होता है, ब्रैकेट ऑफ। यहाँ पे ना ब्रैकेट है ना ऑफ है, सबसे पहले कौन सॉल्व होगा, डिवाइड। तो देखो डिवाइड सॉल्व किया तो कितना आ गया, एक सौ वन फिफ्टी थ्री को सेवन सेवनटीन से डिवाइड कितना किया तो कितना आ गया, 9, मल्टीप्लाई बाई कितना आ गया, 6, ठीक है, माइनस नौ प्लस कितना आ गया, 18। यहाँ पे कितना आ गया, 54 माइनस नौ प्लस कितना आ गया, 18। तो इन दोनों को ये भी प्लस का है, ये भी प्लस किया है, कितना आ गया, 72 माइनस नाइन, तो कितना आ गया, 63। 63 कौन सी ऑप्शन है, ए ऑप्शन, ठीक है। तो इसमें जो बेसिकली कंसेप्ट सॉल्व हुआ है, कंसेप्ट अप्लाई हुआ है, वो क्या है, बॉडमास का है, ठीक है। बॉडमास में सबसे पहले bracket off, divide, multiply, addition और लास्ट में क्या होता है, माइनस होता है, ठीक है। तो इसमें डिवाइड से स्टार्ट होगा क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो इसके आगे वाला, ठीक है। ये देखो ये क्वेश्चन किसका आ गया, डायरेक्शन का आ गया, ठीक है। ये क्वेश्चन किस टॉपिक का है, डायरेक्शन का है, ठीक है। मैंने पहले भी बोला था आपको कि ठीक है, ये सभी क्वेश्चन जो हैं वो ग्रुप डी के लिए है। वैसे तो सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, बट जो मेन टारगेट हम इसको आएंगे वो ग्रुप डी के लिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, सभी क्वेश्चंस, ठीक है। ये किसी ना किसी एग्जाम के ही क्वेश्चन है, ठीक है। तो देखो a man 25 kilometre towards the west, ठीक है, ऐसे डायरेक्शन लेते हैं इसमें आप नॉर्थ साउथ ईस्ट, तो कितना आ गया, वेस्ट। तो पहले जो बंदा है, ठीक है, स्टार्टिंग पॉइंट हम इसको बोल चलते हैं, कॉमन वाला पॉइंट होता है, ठीक है। सबसे पहले मैन किस तरफ गया हुआ है, वेस्ट की ओर। तो अगर ये उसका स्टार्टिंग पॉइंट है, ठीक है, मैंने ए मान लिया, तो स्टार्टिंग पॉइंट कौन सा है, ए। तो कितना चला यहाँ पे वो वेस्ट की तरफ, 25। उसके बाद क्या हुआ है, 90 डिग्री लेफ्ट, ठीक है। तो देखो जब हम वेस्ट की तरफ जाएंगे, यहाँ से लेफ्ट आ, वेस्ट की तरफ जाएंगे तो इस साइड पे कौन होगा, राइट, तो इस साइड पे कौन होगा, लेफ्ट, ठीक है। तो 90 डिग्री कितना आ गया, वो नीचे को आ गया, और कितना चला वो आगे, 4 किलोमीटर, ठीक है। तो देखो ये 25 है तो 4 इतना होगा, ठीक है, ये कितना आ गया, 4 आ गया, ठीक है। तो देखो अब वो नीचे को आ गया है, अब उसका फेस किस तरफ है, नीचे की तरफ, ठीक है। जब हम नीचे की तरफ जाते हैं, ठीक है जी, तो देखो इस साइड पे क्या होगा, लेफ्ट होगा, इस साइड पे क्या होगा, राइट होगा, ठीक है। तो जब वो नीचे को आया तो इस साइड पे आपने लेफ्ट हैंड साइड बोला ना उसने, टर्न्स क्या हो गया, लेफ्ट, तो कितना चला वो 25, तो यहाँ पे भी वो कितना चला, 25, ठीक है। तो अब उसने क्वेश्चन क्या पूछा है, in which direction is he now from his starting point, ठीक है, कि अब वो अपने मूल स्थान से किस दिशा में है, अपने वो देखो यहाँ पे क्या आ गया, उसका फाइनल पॉइंट आ गया ना, ठीक है। क्वेश्चन क्या पूछा है, वह अब अपने मूल स्थान से किस दिशा में है, तो अपने मूल स्थान से वो किस दिशा में है, ठीक है। मूल स्थान कौन सा था, ये था, तो अब वो इस दिशा में, तो कौन सी दिशा में है वो, साउथ में है। किस दिशा में है वो, साउथ में है। तो क्या आ गया अपना, सी ऑप्शन आ गया। क्या आ गया अपना वो, सी ऑप्शन आ गया, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, देखो ये क्वेश्चन आ गया ब्लड रिलेशन का। ये क्वेश्चन किस टॉपिक का है, ब्लड रिलेशन। तो ब्लड रिलेशन में देखो, ठीक है, एक व्यक्ति कहता है, ठीक है, देखो एक लड़की को की मतलब पहचान कराते हुए, इंट्रोड्यूस करते हुए, ठीक है, एक लड़का, एक व्यक्ति क्या कहता है, व्यक्ति क्या कहता है, ठीक है, मान के चलो कि ये अपना कौन आ गया, व्यक्ति, व्यक्ति मतलब कौन आ गया, ये मैन आ गया। तो मैन क्या कहता है, ठीक है, वो मेरी पत्नी, ठीक है, जो मैन है वो क्या कहता है कि जो मेरी पत्नी है, हस्बैंड वाइफ को ऐसे बना लो, ठीक है, जो मैन है, जो इसकी वाइफ, ठीक है, जो मैन है उसकी पत्नी की बेटी, मतलब उसकी पत्नी की बेटी उसकी भी क्या होगी, बेटी होगी ना, ये क्या आ गई इसकी, इन दोनों की क्या आ गई, बेटी आ गई, ठीक है। आगे क्या है, पत्नी की बेटी की बेटी, मतलब ये पत्नी की बेटी आ गई, ये क्या आ गई, इसकी बेटी आ गई, तो क्या आ गई ये, इसकी बेटी आ गई, ठीक है। तो क्या उसमें आगे क्या, how is man related to the girl, वो जो आदमी है इस लड़की का क्या लगा, तो देखो ये क्या होगी इसकी, ठीक है, ये कौन होगी, इसकी माता, इसकी मदर होगी, ये क्या होगी, इसकी मदर, मदर का हस्बैंड, तो ये क्या लगा इसका, क्या लगा, मैटरनल, इसका ये कौन सा लगा, ये नाना लगा। ये देखो इसकी माता, ठीक है, माता का फादर, माता का फादर क्या लगा, नाना ही लगा ना, तो क्या आ गया ये मैटरनल ग्रैंडफादर, तो कौन सा आ गया, सी ऑप्शन आ गया, ठीक है। तो देखो वो क्या कहता है इस क्वेश्चन में, वह मेरी पत्नी की बेटी की बेटी है। ये देखो मैन आ गया, मैन की पत्नी, पत्नी की बेटी, बेटी की बेटी, ठीक है। तो बेटी की बेटी इसकी क्या लगी है, दोती लगी, ठीक है, ग्रैंड डॉटर लगी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये आ गया जी अपना वेन डायग्राम। ये क्वेश्चन किस टॉपिक से है, वेन डायग्राम से, ठीक है जी। ये देखो ये क्वेश्चन क्या है, लूडो है, टेनिस है, ओलंपिक गेम्स आता है, रेसलिंग है, ठीक है। तो देखो बेसिकली ये क्या है, टेनिस भी ओलंपिक गेम में खेली जाती है, रेसलिंग भी। तो इसको कैसे सॉल्व होगा, ये क्या हो गया अपना ओलंपिक गेम होगी। ओलंपिक गेम में कौन सी खेली जाती है, एक टेनिस खेली जाती है, दूसरी कौन खेली जाती है, रेसलिंग खेली जाती है। जो लूडो है वो तो ओलंपिक गेम में नहीं खेली जाती ना, खेली जाती, ठीक है। तो लूडो क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा, लूडो क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। तो ये कहाँ पे बनी है, कौन सा ऑप्शन देखो, ये कौन सा ऑप्शन आ गया, एक में ये ओलंपिक गेम्स आ गया, ठीक है। तो कौन सी ऑप्शन आ गया, ये ऑप्शन आ गया, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये भी किसका आ गया, सिलोगिज्म का। तो देखो इसमें क्या चीज़ें थी, ऑल सम नो। ऑल को ऐसे बनाया था, सम को ऐसे, नो को ऐसे, ठीक है। पहला कहता है all radios are electric goods, कि जितने भी रेडियो हैं वो क्या है, इलेक्ट्रिक ऑल रेडियोस, ठीक है, ठीक है। इस साइड पे बनाते हैं ऑल रेडियोस, ऑल रेडियोस क्या है, electric goods. All table lamps भी क्या है, टेबल लैंप भी इसमें बीच में ही आ जाएगा, टेबल लैंप भी क्या है, इलेक्ट्रिक गुड्स आते हैं, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन क्या है, some radios are table lamps. Radio और टेबल लैंप में कोई कॉमन है कुछ, कुछ भी कॉमन नहीं, दोनों अलग अलग हैं। पहला कंक्लूजन क्या हो गया, गलत हो गया। पहला कंक्लूजन क्या है, गलत है। Some table are lamps, some table lamps are radios, कुछ टेबल लैंप हैं जो वो रेडियो, सेम बात है ना, ठीक है। ये भी क्या हो गया, गलत है, ठीक है। ना तो कोई रेडियो टेबल लैंप है, ना ही टेबल लैंप रेडियो है, दोनों सेम ही कंक्लूजन दे दिए इसने, तो ये क्या हो गया, दोनों में कोई भी फॉलो नहीं करेगा, ठीक है जी। नेक्स्ट देखो, ये क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन किस टॉपिक से है, कैलेंडर से है, ठीक है। ये क्वेश्चन हमने पहले भी सॉल्व किया हुआ है इसका। तो ये क्वेश्चन क्या कहता है कि एक जनवरी, ठीक है, दो हज़ार तेरह को क्या है, ट्यूसडे है, ठीक है। तो इकतीस दिसंबर 2013 को कौन सा दिन होगा? बड़ा इजी क्वेश्चन है। तो मैं आपको एक बात बताता हूँ जो इस टॉपिक का मेन है, ठीक है, कि जो भी एक साल का पहला दिन होता है, किसी साल का पहला दिन होता है, वो कौन सा होता है? एक जनवरी होता है, ठीक है, ठीक है, वही सेम डे, ठीक है, लास्ट का साल का आखिरी लास्ट डे भी होता है। तो लास्ट डे कौन सा होता है? इकतीस दिसंबर। देखो इस बात को आप ध्यान से देख लो, अगर नॉन लीप है, साल नॉन लीप ईयर है, ठीक है, नॉन लीप ईयर में क्या है, जो साल जो दिन एक जनवरी को होता है वही दिन कौन सा होता है? थर्टी वन इकतीस दिसंबर को होता है, ठीक है। अगर साल लीप का हुआ तो एक दिन आगे बढ़ जाएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में 2013 जो है वो क्या है? नॉन लीप है, क्योंकि लीप का साल तो है नहीं, ठीक है, इसलिए जो दिन एक जनवरी को होगा वही दिन कौन सा होगा? इकतीस दिसंबर को होगा। तो यही क्वेश्चन पूछा है, एक जनवरी को ट्यूसडे है तो इकतीस दिसंबर को भी क्या होगा? सेम डे ही होगा ना, ठीक है। ये अगर साल लीप का होता तो एक दिन आगे हो जाता, ठीक है। बड़ा इजी क्वेश्चन था। इस क्वेश्चन का यही कंसेप्ट है कि जो दिन किसी साल का पहला होता है वही सेम दिन, ठीक है, साल का आखिरी भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये किसका आ गया भाई? ये आ गया आपका कोडिंग डिकोडिंग का, ठीक है। तो देखो वीनस वैल्यू लिख लो, ठीक है, कितना आ गया? बाईस, ई की वैल्यू पाँच, एन की वैल्यू चौदह, यू की वैल्यू इक्कीस, एस की वैल्यू कितनी है उन्नीस, टी की वैल्यू कितनी है बीस, वी की वैल्यू बाईस, ओ की वैल्यू कितनी है फिफ्टीन, एफ की वैल्यू छः, डब्ल्यू की वैल्यू कितनी तेईस, ठीक है। तो आगे उसने क्या पूछा है? फैमिली, एफ की कितनी वैल्यू होती है? छः, एक, नौ, पच्चीस। ये सभी अल्फ़ाबेट की आप वैल्यू लिख लो, ठीक है। अब हम काम क्या है कि हमने इसमें लॉजिक देखना है। देखो सबसे पहले हमने देखना होता है इसका आगे, मतलब जो क्लोज वैल्यू होती है, ठीक है। तो देखो इसमें देखो बाईस के बाद कितना आ गया, देखो बाईस के बाद कितना आ गया तेईस, पाँच के बाद कितना आ गया छः, चौदह के बाद कितना आ गया पंद्रह, इक्कीस के बाद बाईस, उन्नीस के बाद बीस। तो जो लॉजिक है वो नीचे से एक एक प्लस है, एक एक प्लस। तो देखो छः की वैल्यू कितनी आ जाएगी सात, एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी दो, तेरह की वैल्यू कितनी आ जाएगी चौदह, नौ की वैल्यू कितनी आ जाएगी दस, बारह की वैल्यू कितनी आ जाएगी तेरह, पच्चीस की वैल्यू कितनी आ जाएगी छब्बीस, ठीक है। कितना आ गया Z M J N B, यहाँ पे कितना आएगा छः, ठीक है। कौन सी ऑप्शन है जेड से स्टार्ट होता है? देखो Z M J N B क्या जी, तो कौन सी ऑप्शन है? ए ऑप्शन, ठीक है। तो इस टॉपिक में कोडिंग डिकोडिंग हो गया, अल्फ़ाबेट्स हो गया, ये क्वेश्चन आपका बड़े इजी से सॉल्व होंगे अगर आपको ए से लेके जेड तक अल्फ़ाबेट की वैल्यूज़ याद है, ठीक है। जो स्टूडेंट्स, ठीक है, पहली बार क्लास लगा रहे हैं, ठीक है, या जिन्होंने अभी स्टार्ट ही किया है, तो वो पहला काम आपका सभी का क्या है कि आप ए से लेके जेड तक अल्फ़ाबेट की वैल्यू याद करना है आपका, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जी, ये तो स्टेटमेंट, ये देखो, ठीक है, ये कौन सा क्वेश्चन है, ए बी, ठीक है, dash P Q dash A B dash P dash, ठीक है जी। तो अब देखो यहाँ पे देखो, इसमें लॉजिक देखना, ठीक है, ए बी आ गया, पी क्यू आ गया, ए बी आ गया, ठीक है। देखो ए बी है, पी क्यू है, ए बी है, लास्ट पे क्या आ जाएगा, पी क्यू। यहाँ पे कितना आ गया, क्यू। तो क्यू वाली लास्ट पे एक ही ऑप्शन है, सॉरी दो ऑप्शन है, ठीक है। ये दोनों ऑप्शन क्या होगी, नेग्लेक्ट होगी। यहाँ पे देखते हैं, ठीक है, सी और डी। यहाँ पे देखो ए बी हो गया, पी क्यू हो गया, ए बी हो गया, यहाँ पे क्या हो गया, पी क्यू, ठीक है। अब देखो इसका, इसमें है आ, कितने अल्फ़ाबेट है, पी क्यू आर ऑप्शन है, ठीक है। तो अब देखो ये देखो इस यहाँ अगर सी लिखा, ए बी, ए बी के बाद क्या आ गया, C, P Q, P Q के बाद क्या आ गया, आर आ गया, ए बी, ए बी के बाद क्या है, C, P Q, P Q के बाद क्या आ गया यहाँ पे, आर. तो क्या आंसर आ गया, देखो लॉजिक बन गया ना, A B C, P Q R, A B C, तो यहाँ पे क्या आ गया, C R C R Q. तो कौन सा ऑप्शन आ गया अपना, डी ऑप्शन आ गया, ठीक है जी। इजी क्वेश्चन था आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये भी किससे आ गया, वेन डायग्राम से आ गया, ठीक है। यूरोप, इटली, दिल्ली और क्या आ गया, रोम आ गया, ठीक है जी। तो देखो रोम किस में आता है, इटली में आता है। इटली किस में आता है, यूरोप में आता है, ठीक है। तो दिल्ली तो बिल्कुल ही अलग है ना, तो यहाँ पे क्या आ गया, दिल्ली। तो कौन सी ऑप्शन है इसमें, देखो ये ए ऑप्शन क्या आ गया, ए ऑप्शन, ठीक है। इजी टॉपिक है ये, किस में था, वेन डायग्राम में, ठीक है जी। लो जी, ये टॉपिक अपना पहला प्रैक्टिस सेट है जो खत्म हो गया, ठीक है। जितने भी डाउट्स हैं, कोई भी टॉपिक आपको नहीं समझ आया तो आप कमेंट सेक्शन में बोल दो, ठीक है। वो टॉपिक की मैं वीडियो आपको अलग से दे दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। चलो जी, मिलते हैं नेक्स्ट। इसमें जितने भी डाउट्स हो बोल देना, आप कमेंट में बोल देना, तो जब मैं नेक्स्ट वीडियो लूँगा तो उसमें आपको क्वेश्चन पहले आपके मैं डाउट्स लूँगा, ठीक है जी। चलो मिलते हैं जी, ओके, थैंक यू.